है दोस्तों नमस्ते कैसे हैं आई सब अच्छ होंगे दोस्तों फिर से मेरे येट्यूब चनल पर आपका स्वागत है दोस्तों मैं आज आपको नए टॉपिक हेसाब नए वीडियो लाया हूं तो आज का टॉपिक यह दोस्तों की कोलोष्ट में जो किट होता है मार्केट में अभी उतना अवेलवाल नहीं है कि हर जागा हर सौपि मिल जाए तो यह ओलाइन ही आपको मगाना पड़ेगा और आपको लेना है तो आपको कॉमेंट कर दे मैं उसका आपको लिंक सेंड कर दूंगा डिप्रिशन में उसका लिंक डाल दूंगा वहां से आप जाके ले सकते हैं तो दोस्तों अगर आप मेरे चनल पर नए हूं अगर अभी तक ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें मैं ऐसी वीडियो आप सब के लिए लाता रहता हूं तक कि मेरे वीडियो से आपको हेल्फ मिले और अपनी जो बोडी का और जो इस्टोमा है अप पहले बनाया था उसको जादे नहीं मिला उतना तो आप में लिंक में लिंक देया हो जाकर आप वहां भी पुराना वीडियो देख सकते हैं फिर से मैंने ये कॉलोष्ट में किट में गाया है तो मैंने सोचा कि क्यों आपके सामनी ये किट जो है फिर से एक अच्छी और नह आपके सब्सक्राइब देना पड़ा और देख सकते हैं दोस्तों कि मैंने ये मगाया बहुत अच्छा बैग है दोस्तों मैं भी लाइट टाइम के लिए यूज करता हूं और काफी अच्छा इससे हमको फीड़एक मिला है और काफी अराम दायग भी है कॉलोष्ट में पेस क्योंना हम इसी चीज को लें और कोलोष्ट में किट को ना लें तो दोस्तों अब ही तक तो ऐसा कुछ उपाज नहीं आया है कि कोलोष्ट में किट ना लें आप बैग ह左 ہिले ये तो आभ और किट में ये ड़ेंट बैगञ मिलें तो अब आइह ऑप कि आप एक नया किट हिल कि ये होता है थोड़ा खरब होजाता है तो अगर बेघ्चे से समझ चूके हैं तो आप एक गदके हैं ताके आपके शो नहीं जाए यह बढका होगा दोस्तों की यßenकर खरा रहा हूं इसको इसका होलिय कैसे खराब होता है और मैंने पिछली वीडियो में एक वीडियो में मोडिफाइब किया हूं आप वहां पर भी जा सकते हैं इस को मैंने मोडिफाइब भी किया है मोडिफाइब मतलब यह वगेरा वगेरा जो अपने हिसाब से बनाया हूं आप वहां पर जा होना रहे हैं कि 100 फि bitches और खराब होस Campbell करते चाहित करते करते खराब होுसाैस्स यह दो जाएंगे तो क्या होता है आपके पेट पड़ेदी तो तो अच्छा नहीं छाए इसमें लाएगी अगर इसमें लाएगी तो आपको अच्छा नहीं फिलोगा तो और ये भी खराब हो जाता है और ये तो नहीं खराब होता है क्योंकि ये फेबर प्लास्टिक का है तो मैंने मोडिफाइब में किया हूँ अगर कोई कोई क्या होता है कि गरीब होते हैं फिर से डर नहीं ले पाते हैं कोलोश्टमी केट खराब हो जाते हैं तो उसके लिए मैं एक मोडिफाइब वीडियो जरूर बनाया हूँ आप अहां पर भी जासे के देख सकते हैं तो दोस्तों यह जो बैक्स होते हैं ना इतना कंफिडेबल होते हैं आप कॉलिशनी फेशन के लिए जो लाइफ टाइम को जिसको लगा है तो उनको यह परिसानी होती है कि एक अच्छा सा कोई बैक हमको मतलब प क्या काम होता है यह रिंग्स देख रहे हैं आप तो इस स्पार बैक देख रहे हैं इसको इसमें लगाना पड़ता है सिंपली कुछ नहीं करना पड़ा है बहुत आसाम है अगर आप मेरे वीडियो से आप लाश्ट तक देखे ना सारी आपको इंपरों असर मिल जागी कहीं नहीं प्रवाओ के वज़ए से यह बेल्ट फट जाएंगे कभी-कभी हमारे दीमाख में यह तो ख्याल आते होंगे कि हम बैक पहने हैं या कहीं पर बाई चला रहे हैं या कहीं पर धक्का लग गया क्या सोचते हैं कि यह कहीं तो हमारा बैक जो है पनी है लिफाव अप अब आपको अगर देख सकते हैं यह यह बैक जो होते हैं बहुत पतलब लिफावा जो होता हलका होता है तो आपको थोड़ा से भी श्टूल आ जाए तो आपको इसको हटा देना है मैं नहीं तो आपको क्या होगा कि अभी तक तो मेरे साथ में नहीं हुआ है ऐसा कुछ यहां से लिसर करेंगे तो यह तर्णेगा जितना होता तरिकहाँ धिक्षार रहे हुं लेकिकिन अगर हम यहां से अगर इसको करेंगे यह कроians तो अगर यह सी जो होती है अगर वड़ेगी यह किनारे से किनकी हम इतना डालेंगे तो हम चलते हैं वीडिएयो को बढ़ाते हैं कि कैसे लगाता है तो दोस्तों हम एक लट के तीफ siyavi mě भी दिखा नहीं सकता हूँ किसूइशन बहुत घंबी है मेरे को खुद नहीं च्शे लग रहा है मैं दिखा हूँ तो दोस्तों ये जो एरिया है यहां तो दोस्तों यहां पर जो आपके हीर से ना आपको यहां पर रिमूब करना है नहीं तो आपको क्या होगा जब लिंगे तो आपके हेर्स जो होंगे बहुत अच्छे रिजल नहीं देंगी खराब लगेंगे तो मैं किट के आपको सामने दिखाना चाता हूं यह जो किट है अपना इस किट को हम अपने कमर की हिसाब से अच्छे से फिट करना ज्यादा कुछ करना कंपनी चैसे देती है वैसे ही लगाना इसमें ज्यादा और कुछ हमको हाथ से अपने कुछ करना नहीं है बस यहाँ पर जो है बेल्ट पहनेते होंगे दोस्तों तो इसके हिसाब से इसको हम कमर की हिसाब से अच्छे से फिट कर लेना है ताकि जो हमारा जो कमर है उसमें फिट रहे नड़ीड़ रहे नजाज़क असा रह है हम अपने हमारी कमर दोड़े लोग दम लगती है जितना हम अथारा यह तो इसकी फिल और तो हम इसको चश्य से अब hmd के लैं अगर आपको भी मैं अच्छ่से से प्लपा रहा हुआ है नहीं दिखा अन्य पता है वोगल आप अधर मेरे वीड़यों से और आपको अच्छे से सीख मिल चुकी है ना दोस्तों तो कॉमेंट के जरूर कर देना क्यार दोस्तों देख सकते हैं यह सिंप्ली से आपको कुछ करना नहीं है तो आप यह जो है कि इसके साफ से हमको फिट कर लेना अपने इस टोमा को तो देख सकते हैं दोस्तों कि इस टोमा जो होता ह है ना हमको जादा इस साइड लगा रहा है ना जादा उस साइड बीच और कभी कभी क्या होता है कि हम कुछ कर रहे होता है इस सोसते हैं कि स्टोमा जो है हमारा कहीं धर ना चला जाए कहीं धर ना चला जाए तो दोस्तों कमर के हिसाब से जब आप इसे फिट कर लेते हैं तो जो qit होता है न एक जगान पर फीट हो जाताय जालता है घ्त सोते टाइम जो स्टोमा के तक जाता है तो आपको यह ध्यान देना कहीं को हमारा जो किट है ऐसे करके स्टोमा के उपर ना चलागा तो यह इस स्टोमा करना पड़े यह एक ही ने चलागा यह खोक्टेशे कर तो तो यह जा Ole आते हैं इसको हमको अच्छे से अपलाई जाना है देख सकते हैं यह जो कीट लेना हाथ में अगर किसी को नहीं पता है तो आज मैं अच्छों से बतादेना हूँ यह जो किट लेना है इस पर्नि 지ट हैं मूह ऊष्ज़ें को वार इससे देना है । देखते हैं अच्छे से पहना दिया हूं मैं इसके बाद पहना कि पहनाने के बाद में हमको इस साइड में से ऐसे करके ऐसे रख लेना है तो कोई कोई होता है दोस्तों की क्या होता है कि जो यह चीज होते हैं यहीं कभी-कभी हम ऐसे भी कर लेते हैं जब हम बैट लगा रहते हैं तो दोस्तोंगर हम आपको को अच्य सलाहा दें तो यह 7 होते हैं हम को इसके नीचेसी रखना है क्योंकि जब कोई भी सीज झाहरा कशी बिद्वाब में इस हार कर दोस्तों चाज भी लुकति में जो बता है उस वीडियो में नहीं मताओ था खास बात यह दोस्तों कि कभी कभी क्या होता है कि हमारा जो इस्टोल्स होते हैं यहां से देखो यहां से भड़ जाते हैं तो यहां से भड़ जाते हैं तब लिभाब में नहीं जाते हैं लिभाब तो उसको आपको सिंपली से पीछे से खौलना है खौलने के बाद में ऐसे खौलने के आकि यहां पर चली आएंगे जख सरके दम्हारेंगे और दासर आप recall तो आपको यह पेह लोड़ेनें आप फिना इसे दो तीन फिना गया है दो तीन चार बाद आपका आधा भर जाए तो आपको simply फैग देना इसे फिन दूसरा प्लाइक कर लेना है तो खास बात ये दोस्तों कि हमारा जो स्टोश हौता है उसे यह कभी कभी लुंक टाइब मे आता है कभी सॉप्डा है तो जिसका लुकर टाइब में आता है उनके लिए फास सिंफ्ल music ये इस वी इदियू में तो हमको कोगर यaita ये देष्क सात्ते हैं कॉटन में कॉटन ले अगुए हम हाँ में के आपको को सिंपली ऐसे करना है कॉटन को कॉटन को ऐसे लगाना है स्टोमा के साइड साइड में लगाना है कॉटन ठीक है कॉटन लगाना है स्टोमा के साइड साइड में स्टोमा तो यह बीज में है स्टोमा के उपर कुछ नहीं लगाना है बस साइड साइड में आपको ऐसे करके ऐस पड़ेगा न बैरीर क्रीम लाएगी न प्र Wag parishra Przy 예शन तो इसमें होता नहीं है उतना क्योंकि जो होता है हमारा ए्रिया होता हे मरे भाफर कoga तो आप देख सकते हैं मैंने को लगाए को लगाने को तो यह चीज मैंने अच्छे से पहन लिया हूं। अब इसमें दोस्तों यह जो है अब जा सकते हैं अब हम कहीं पर बीजा सकते हैं इस बैक को पहन के ठीक है अब मैं अफसारी information दिया हूं और देख सकते हैं दोस्तों की कैसे क्या होता है अगर आपको कुछ और कुछ नहीं इस बैक के बारे में तो आप comment कर देना मैं वीडियो आप ला दूंगा टो दोस्तों की आप देख सकते हैं मैंने कैसे बैक कि जाता है कैसे कि उसके बारे में इस बारे में अबोर ऑबर ये बैक आपको एकसे दोडा है आप दोडूंषII में जब नहाते हैं नहाते टाइम आपको दो से तीन दिन में धूल देना है उससे क्या होगा कि आपको smill की bags चले जाएगी और आपको smills नहीं आएंगे इस आप कपड़े की जैसे कपड़े जैसे सुखाते हैं वैसे आप इसे भी सुखा सकते हैं और सुखाने के बाद में आपको दो बैक्स है अबसक्राइए एक बैक्स आपको पाहने है इस एक बैक्स आपको तुखाना में यह घ्ट WhatsG तो थोड़ा अलग से इसमें लाएगा और मैं नहीं चाहूँगा कि आप सब परेशान हों तो आपको एक बैक्स धूल देना है धूलने गबाद में रख देना है धूप में तो एक बैक्स जो होते हैं उसको फिन से पहन लेना है फिन ऐसे ऐसे करके जैसे आप दो सेट लेते ह है या मेरे वीडियो से आपको बहुत मोटिबेट हुई है तो आप एक प्यारा से कॉमेंट और सस्क्राइब कर दे बहुत सारी बाते हो गई है वीडियो भी लॉंग हो चुका है और अगर कोई बात आपको नहीं इंफॉर्मेशन मैं नहीं बताया हूं तो उसके लिए आप कॉमेंट कर देना मैं उस टॉपिक पर वीडियो ला दूंगा तो दोस्तों आज के लिए इतने काभी मैं मिलता हूं इस टॉपिक के साथ में नए वीडियो के साथ में दोस्तों आपको प्यार बना रहे है मैं चाहता हूं आपको एक नए नए वीडियो मैं लाते रहता हूं हपते में दो वीडियो मेरे रोज आते हैं तो अगर मेरे वीडियो से आपको बहुत-बहुत कुछ मिलता है आप इनफार्मेसर मिलती है तो हमको एक बार लाइक जरूर कर दे दोस्तों आपका लाइक हमारे लिए बहुत-बहुत-बहुत-बहुत खुशी का पर्द मिलता है तो वीडियो को खतम करते हैं दोस्तों मेरा नम अमन है आप सब जानते हैं और लाश्ट में दोस्तों के इंडियन गुरूप है वहाँ भी आप आके सामिल हो सकते हैं लिंक डिप किडिसर में दिया है वहाँ पर आप जाके आप जोइन हो सकते हैं ब